नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप लोगों का आपके अपने चाहिए टेक्निकल मुकाबला में दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप ऑनलाइन एक जीरो बाइल फॉन की शाहिथा से ऊपन कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों बिरंट एम वेस्ट के सुरु करते हैं दोस्तों इससे पहले मैंने बहुत से वीडियो बना रखी हैं जिसमें मैंने आप लोगों को बताया कि आप किस तरीकी से और बहुत से बैंकों में ओनलाइन जीरो बालान्स एक उपन कर सकते हैं जैसे कि State Bank of India में, Bank of Bada में, Axis Bank में, Industry Bank में और बहुत से बैंकों में दोस्तों उन सभी वीडियो का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्सन बॉक्स में या फिर आई बटन में देखने को मिल जाएगा दोस्तों जब भी आप ICICI Bank में online एक Zero Balance Saving Account उपन करते हैं तो आपको ये बैंको सभी चीजे प्रोवाइड करा देता है जो कि एक बैंक अपने customers को प्रोवाइड कराता है जैसे कि आपका ATM कार्ड, आपका credit कार्ड, आपकी checkbook और आपकी passbook और दोस्तों जब भी आप online ICICI Bank में Saving Account उपन करेंगे तो आप लोगों कुछ documents की जुरत पड़ेगी जो कि मैं आगे चलके अपनी इस वीडियो में बता दूँगा तो दोस्तों में request है आप लोगों से, प्लीज वीडियो को में सब पूरा देखे ताकि आप बैतर तरीके समझ पाएं जो भी मैं आप लोगों को वीडियो में बता रहा हूं तो चली दोस्तों चलते हैं अपनी mobile screen पर और बताते हैं आपको कि आप किस तरीके से online एक Zero Balance Saving Account अपने mobile phone की साहिता से ICICI Bank में open कर सकते हैं तो दोस्तों जैसा कि अब आप लोग देख सकते हो हम लोग आचुके हैं अपनी mobile screen पर दोस्तों आप लोगों को ICICI Bank में online एक Zero Balance Saving Account ओपन करने के लिए simply सबसे पहले अपनी mobile phone के Chrome browser को open करना है और वहाँ type करना है online जियां दोस्तों online ICICI Bank online account opening और उसके बाद आपको सर्च बटन पर क्लिक कर देना है और जैसे ही आप सर्च बटन पर क्लिक करोगे आपके सामने बहुत से link ओपन होके आ जाएंगे और आप लोगों को नीचे की तरफ slide down करना है और यहां लिखाएगा saving account apply for saving account online at ICICI Bank आप लोगों को इस link पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप इस link पे क्लिक करोगे तो आप directly ICICI Bank की official website पे पहुच जाओगे और तो आप लोगों को simply यहां नीचे की तरफ एक interface देखने को मिलेगा जहां उपर की तरफ लिखाओगा ICICI Bank तो चलिए दोस्तो मैं कर लेता हूँ अपनी mobile screen को rotate ताकि आपको एक battery देखने को मिल सके और आप बेहदी आसानी से ICICI Bank में एक zero balance account open कर पाएंगे तो दोस्तो जैसा कि अब आप लोग देख सकते हो हमने कर लिया है अपनी mobile screen को rotate और मैं उमीद करता हूँ कि आप लोगों को अप काफी अच्छा और battery देखने को मिल रहा होगा तो दोस्तो आपके सामने हाँ सबसे पहले ICICI Bank का उपर की तरफ logo देखने को मिलेगा तो आपको नीचे की तरफ slide down करना है और यहाँ आपको एक option मिलेगा open ICICI Bank saving account online instantly और नीचे की तरफ एक apply now का button मिलेगा तो आपको simply इस button पे click कर देना है और जैसे ही आप यहाँ click कर होगे तो आपके सामने हाँ दो option आएंगे पहला insta save account और दूसरा insta save fd account fd account पे फरकिया है कि आप लोगों काफी अच्छा interest मिल जाएगा तो आप दोनों में से कोई सा भी account open कर सकते हो दोस्तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि इसमें average monthly balance required 10,000 रुपीज है जिया दोस्तो तो आपको नीचे की तरफ यहाँ apply now पे click कर देना है और जैसे ही यहाँ apply now पे click करोगे तो आपको यहाँ सबसे पहले अपना mobile number फिल करना है और उसके बाद email id और उसके बाद pen card number तो चलिए दोस्तो मैं तीनों चीज यहाँ फिल कर देता हूँ तो दोस्तो अब आप लोग देख सकते हो मैंने इन तीनों चीजों को यहाँ फिल कर दिया है और यहाँ एक i authorized यानि terms and condition के बटन पे click कर देना है और उसके बाद आप लोग को simply नीचे की तरफ continue के बटन पे click कर देना है और जैसे ही मैं आप continue के बटन पे click करूँगा तो जो भी मैंने अपना mobile number फिल कर चुका हूँ तो उसके बाद मुझे simply नीचे दीवे continue के बटन पे click कर देना है और दोस्तो जैसे ही मैं उसके बाद आप continue के बटन पे click करूँगा तो मुझे वहाँ अपनी कुछ आधा़ डीटेल्स डालनी है जैसे कि मैंजे अपना name, father name, mother's name, nominee name और उसके बाद जैसे ही मुझे next step पे मैं जाऊंगा तो मुझे अपनी nominee details फिल करनी होगी और उसके बाद मुझे अपनी annual income और दोस्तो बस वो last step होगा जहां आप उसके बाद simply ICICI bank में online एक zero balance एकाउंट open कर पाएंगे दोस्तो मैं इस चीज़े फिल करके इसलिए नहीं बता पा रहा हूँ क्योंकि मैं एक already ICICI bank में existing customer हूँ तो आप लोग को पता होगा कि एक आदमी एक बार में एक आधार काट से एक ही अकाउंट open कर सकता है तो दोस्तो कुछ इस तरीके से आप ICICI bank में online एक zero balance account open कर सकते हैं तो दोस्तो जैसा कि हम लोगों ने अभी अपनी mobile screen जरीए आप लोग को पताया कि आप किस तरीके से online ICICI bank में अपने mobile phone की साहिते से एक zero balance account open कर सकते हैं दोस्तो इस account की सबसे खास बात यह है कि जब भी आप account open करते हो within 5 minutes आपके account को activate कर दिया जाता है मतलब आप account open करने के 5 या 10 minutes बात जैसे ही आपका account verify होता है आप तुरंत lendem कर सकते हो चाहे वो withdraw हो चाहे deposit हो और आप आधार card के द्वारा withdraw deposit सब कुछ कर सकते हो और दोस्तो इस account में आप लोगों को ATM card और credit card और checkbook और passbook के साथ-साथ net banking और mobile banking भी देखने को मिल जाएगी और दोस्तो अगर आप लोगों को जो भी मैं ICIC bank में वीडियो गना रहा उसकी net banking अक्टिवेट नहीं करनी आती तो आप लोग मुझे वीडियो में comment जरूर करें मैं उसके उपर भी एक dedicated वीडियो बनाऊंगा तो दोस्तो अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगी हो और आप लोगों पेले हमारी वीडियो मददगार साभी तो ही हो तो प्लीज अमारे चाहिए को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें धन्यवाद दोस्तों